गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम देखें class 11 english core का एक फर्स्ट poem photograph, और जिसको कि शार्लेट अल्सन ने लिखा हुआ है। चलिए सबसे पहले हम बात करें इस photograph की। आखिर इस पोएम के पीछे के लिखने के पीछे का पर्पस पोएट का क्या रहा है? तो पोएट का रहा है कि जैसे सपोज थिंक करना है कि photograph क्या है, व्हाट इज़ photograph. तो photograph को वी कैन से दैट कि it is a source of remembrance of the past, यानी कि पास्ट को रिमेंबर करने का हमारा ये एक स्रोत का काम करता है, क्योंकि थ्रू द photograph हम लोग रिमेंबर कर सकते हैं आवर चाइल्डहुड को या अपने पास्ट को। तो पर्पस यही है। तो इस पोएम में लाइन बाय लाइन आप देखेंगे, और चलिए हम लोग फर्स्ट लाइन को देखेंगे। कह रहा है कि द कार्डबोर्ड सोज, यानी कार्डबोर्ड जो है वो सोज कराता है। ये क्या सोज कराता है? मी हाउ इट वॉज, यानी कि मेरे को ये शो कराता है कि कैसा है। अब यहाँ डिनोशन ऑफ द कार्डबोर्ड क्या है, बात यहाँ पर करी जा रही है कि कार्डबोर्ड का डिनोशन क्या है। तो कार्डबोर्ड को हम लोग बात कर सकते हैं जिस पर कि we can paste the photograph, यानी कि दीवार के ऊपर हैंग की हुई एक तस्वीर है, एक photograph है, जिसमें कि पोएट और उसकी मदर दोनों जो है उसको देख रही हैं। सिचुएशन और सीन यही है कि वॉल के ऊपर हैंग किया हुआ एक photograph है और पोएट की मदर एंड पोएट ये दोनों जो है उस photograph को देख रही हैं। तो कार्डबोर्ड शो करा रहा था वो panel where we can paste the photograph को। तो देखिए कहता है क्या कि उस photograph में है क्या, लिखता है जब, यानी कि when the two girls, two girls cousins हैं, कजन्स हैं वेंट पैडलिंग। अब यहाँ पर बात कर रहा है पैडलिंग की बात कर रहा है। तो टू गर्ल्स कौन कौन सी हैं? तो टू गर्ल्स कजन्स हैं। किसकी कजन है? तो पोएट की मदर के कजन है। और वो कर क्या रही थी? तो वेंट पैडलिंग कर रही थी। चलिए हम लोग बात करें कि वो लोग तीनों, यानी कि तीन लड़कियां, यानी कि पोएट और उनके पोएट की मदर और उनकी दो कजन्स जो है वे सी बीच पर जाती हैं स्पेंड करने के लिए हॉलीडे को, छुट्टी को। तो उस समुद्र के किनारे जो है तीनों लड़कियां पैडलिंग कर रही हैं। पैडलिंग यानी कि जैसे पानी के ऊपर में आप चलते हैं, पानी पर चलते हैं तो उसको पैडलिंग कर रहे हैं। तो तीनों लड़कियां पैडलिंग कर रही हैं। और कहता है क्या कि दोनों लड़कियों के बारे में बात कर रहा है कि ईच वन, ईच वन यहाँ पर यूज हुआ है दोनों लड़कियाँ यानी कि पोएट की मदर की कजन्स की। तो मदर के कजन्स की दोनों लड़कियां क्या कर रही हैं? तो कहता है कि होल्डिंग, होल्डिंग मीन्स कि पकड़ना होता है, वो होल्डिंग कर रही है। क्या होल्डिंग कर रही है? One of my mother's hands, यानी कि माँ के हाथ को पकड़ करके दोनों लड़कियां जो है वो खड़ी हैं। यानी कि मदर सबसे बड़ी है और दोनों जो उनकी कजन्स हैं वो छोटी हैं। तो माँ के हैंड्स को पकड़ करके वो स्टैंड है वहाँ पर ऑन द सी बीच पर। और कहता है क्या कि and the see and see the big girl, यानी कि बिग गर्ल वर्ड का यूज किसके लिए किया हुआ है? तो big girl comes for the poet's mother, यानी कि पोएट की मदर के लिए यूज हुआ है। चलिए उनके एज की बात करें। कहता है क्या कि पोएट की मदर का एज है सम ट्वेल्व ईयर्स और सो, यानी कि बारह साल की होती। यानी कि क्वेश्चन आ जाएगा कि एज ऑफ द मदर in the photograph क्या है, तो आंसर होगा कि ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड, यानी कि बारह साल की थी और वो बिग गर्ल थी, सबसे बड़ी लड़की थी। अब ये तीनों लड़कियों के बारे में बात कर रहा है। देखिए थ्री स्टूड स्टिल, तीनों लड़कियां जो खड़ी थी, स्थिर खड़ी थी उस photograph में, कर क्या रही थी, तो टू स्माइल कर रही थी, यानी कि उनके चेहरों पर, चेहरे पर मुस्कुराहट थी। थ्रू the hair, यानी बाल उनके फैले हुए थे ऑन their faces पर, यानी कि फेस पर जो है उनके बाल फैले हुए थे और तीनों लड़कियां मुस्कुरा रही हैं। चलिए हम लोग बात करें फिर से कार्डबोर्ड, एक photograph जो है वो हैंग्ड है ऑन the wall में और पोएट एंड मदर दोनों जो है उस photograph को देख रही हैं। और in the photograph two girls यानी कजन्स जो हैं ऑफ द पोएट्स मदर का, वो क्या कर रही हैं, पैडलिंग कर रही हैं, यानी कि सी बीच पर पैडलिंग कर रही हैं। और दोनों लड़कियां ईच ऑफ जो है होल्डिंग पकड़ी हुई हैं मदर्स के हैंड्स को। और माँ के बारे में बात किया गया है कि she is the big girl, यानी कि वो एक बड़ी लड़की है। और age of the mother is the twelve years और सो, यानी कि उसकी उम्र जो है बारह साल की है। और थ्री गर्ल्स जो है स्टूड खड़ी हैं with the smiling face and their hair जो है वो स्प्रेड हो चुके हैं ऑन their faces के ऊपर में। एंड नाउ क्वेश्चन ही कि who has taken the photograph, तो आंसर क्या होगा, देखिए नेक्स्ट लाइन में कि एट द अंकल, यानी हम इस अंकल की बात कर रहे हैं, ये अंकल ने विद द कैमरा, कैमरा के साथ खड़े हैं। एक्चुअली उस photograph में अंकल खड़े नहीं है कैमरा के साथ, यहाँ पर बताया गया कि uncle has taken the photograph, यानी कि अंकल ने उस photograph को लिया था। किसको, ए स्वीट फेस, यानी कि खूबसूरत प्यारा चेहरा, यानी कि मदर और उनके बहनों का। तो चलिए कहता है कि माई मदर्स, माँ का चेहरा बहुत प्यारा है और ये photograph उस समय का है। पोएट कहती है कि that was before I was born, यानी कि वो photograph कब का है, जब पोएट की मदर, जब पोएट का बॉर्न भी नहीं हुआ था, यानी पोएट के जन्म के पहले का, क्योंकि ट्वेल्व ईयर्स, यानी कि इस photograph में चाइल्डहुड ऑफ द मदर को एक्सप्लेन किया है। चलिए बात करता है क्या, एक वर्ड यूज किया गया है sea. Sea is a symbolic word, और आप इसको कह सकते हैं एज ए सिंबल और <clears throat> टू डिस्क्राइब करने के लिए द नेचर को। देखिए कहता है क्या, एंड द सी, समुद्र जो है, which appears to have changed less, यानी कि समुद्र जो है अपीयर क्या हो रहा है, चेंज्ड यानी कि बदला हुआ, लेस, लेस का मतलब होता है कि कम ही बदला हुआ है। यहाँ मीनिंग ये है कि पोएट्स की मदर जब बारह साल की थी तो उनकी उम्र भी जब बीतती है तो उनमें चेंजिंग आ जाती है, लेकिन सी समुद्र जो है उसमें बदलाव नहीं हुआ है। क्यों भाई? Because sea is the part of the nature and the nature is a permanent things, और ये एक नेचर एक परमानेंट चीज़ है। तो देखिए समुद्र में तीनों लड़कियां खड़ी हैं और ऐसा लग रहा है कि समुद्र का वाटर यानी कि पानी जो है वॉश्ड कर रहा है। They are terribly, ट्रांजिट फीट, थोड़ी देर के लिए लग रहा है कि उनके पैरों को धोता हुआ समुद्र का पानी आ रहा है। जैसे समुद्र का पानी आता और जाता है तो उनके पैरों को लग रहा है जैसे कि वॉश कर रहा है, यानी कि धो रहा है। तो आपने क्या देखा सिचुएशन ऑफ द photograph को उसमें। चलिए हम अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टैंजा में, और सम ट्वेंटी और थर्टी ईयर्स लेटर, यानी कि बीस और तीस साल के बाद, बीस और तीस साल के बाद की बात कर रहा है। तो इसमें क्या बताया गया है कि पोएट की मदर जब बारह साल की थी, उसके बीस और तीस सालों के बाद, दैट मीन्स कि पोएट का बर्थ हो चुका था और माँ जो है अपने डॉटर यानी कि पोएट को उस photograph को दिखा रही हैं। तो कहता है क्या कि उस photograph को देख करके माँ क्या कर रही है, she had laugh at the snapshot, यानी उस photograph को देख करके माँ हंस रही हैं। अब क्यों हंस रही हैं, यहाँ पर देखिए वर्ड यूज किया है लाफिंग। लाफिंग वर्ड भी जो है ना एक पोएटिक डिवाइस है और उसके थ्रू पोएट ने ये कहना चाहा है कि लाफिंग डिनोट्स करता है the remembrance of the past for the mother, यानी कि माँ जो है स्नैपशॉट को देख करके हंस रही है, दैट मीन्स कि रिमेंबर कर रही है अपने पास्ट को। चलिए माँ क्या कहती हैं आप उसको देखें। माँ कहती हैं क्या कि see Betty, Betty is the name of the cousin and Dolly is also name of the cousin, यानी कि डॉली को देखो एंड बेटी को देखो। माँ क्या कहती हैं कि देखो डॉली और बेटी को, माँ ने ये बात कहा। और फिर कहते हैं कि and look how they dressed us for the beach, यानी कि कैसे जो है ये लड़कियाँ, दोनों लड़कियाँ ड्रेस पहनी हुई थी कहाँ, उस बीच पर, यानी कि समुद्र के किनारे पर। पता है कि समुद्र के किनारे जो हॉलीडे स्पेंड करने जाते हैं तो कपड़े जो होते हैं हमारे वो कैसे होते हैं, तो वही बात कर रहा है कि उस photograph में उनके ड्रेस को दिखाते हुए पोएट की मदर हंसती हैं कि डॉली एंड बेटी का ड्रेस को देखने के लिए, दैट मीन्स कि वो रिमेंबर कर रही थी अपने पास्ट को। तो चलिए अब यहाँ पर एक वर्ड यूज किया गया द सी हॉलीडे, यानी कि हॉलीडे स्पेंड करने के लिए समुद्र के किनारे हो जाती हैं। अब ये photograph वाज हर पास्ट, यानी कि चाइल्डहुड वो उसका पास्ट हो गया, और माइन हिज लाफ्टर, और माँ का जो लाफ्टर है वो उसका पास्ट हो गया। और देखिए अपने लिए पोएट क्या कहती है, यहाँ पर माइन वर्ड को यूज किया गया है। Both wry with the laboured ease to loss, यानी कि ये photograph दोनों के लिए, यानी कि मदर के लिए एंड डॉटर दोनों के लिए जो है एक टर्निंग पॉइंट का काम करता है। क्या टर्निंग पॉइंट का काम करता है, जिसको कि कहता है कि ईज ऑफ लॉस, जो उन्होंने खो दिया है। क्या खो दिया है, यानी कि मदर ने अपने बचपन को खो दिया है, माँ ने अपने पास्ट को खो दिया है। तो आपने देखा फर्स्ट स्टैंजा में क्या दिखाया गया है, the photograph, situation of the photograph, जिसमें तीन गर्ल्स खड़ी हैं। सेकंड स्टैंजा में आपने देखा कि पोएट के मदर का मिडिल एज को दिखाया गया है, यानी कि मिडिल एज को दिखाया गया है, और इसमें पोएट की मदर का चाइल्डहुड को दिखाया गया है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट लाइन यानी कि नेक्स्ट स्टैंजा क्या कहता है कि माँ का डेथ हो जाता है और माँ के डेथ होने के बाद अब हम सामने है photograph सेम और पोएट अकेली पड़ गई है। तो वही कह रहा है क्या कि शी हैज़ बीन डेड, यानी कि मदर जो है डेड हो जाती है नियरली एज मेनी ईयर्स, यानी कि यही थर्टी या ट्वेंटी ईयर्स के आफ्टर जो है माँ का डेथ हो जाता है। और एज दैट गर्ल लिव्ड, ये गर्ल वर्ड यूज किया गया है इसी मदर के लिए। तो कहता है क्या कि पोएट की मदर का जब डेथ हो जाता है और इस सरकमस्टांसेस में, और उस समय सिर्फ पोएट रह जाती है और उसकी माँ नहीं रहती है, और इस सरकमस्टांसेस, सरकमस्टांसेस मतलब होता है कि स्थिति, परिस्थिति, इस कंडीशन में there is nothing to say, इस गर्ल के लिए जो है कुछ कहने के लिए नहीं बचता है एट ऑल। क्या बचता है? इट्स साइलेंस और साइलेंस, सिर्फ खामोशी और खामोशी रह जाती है। यानी यहाँ पर पोएट ने कहना चाहा है कि पोएट जो है विद द साइलेंस सी करती है द photograph को एंड सी रिमेम्बर्ड करती है हर मदर को, यानी कि सेम photograph एक सोर्स बनता है for the daughter as well as mother के लिए, for remembrance of the past को, पास्ट को याद करने का स्रोत बनता है। मीन्स कि मदर अपने चाइल्डहुड को, अपने पास्ट को याद करती है एंड, uh, पोएट जो है अपने मदर को याद करती है। तो इस लास्ट स्टैंजा में पोएट के मदर का क्या डिनोशन किया गया है? डेथ का डिनोशन किया गया है। यानी आपने देखा कि childhood, middle age and death एक, अ, कंडीशन है इन ह्यूमंस लाइफ, यानी मनुष्य के जीवन में। तो उम्मीद करते हैं कि पोएम आपको, अ, समझ में आ गया होगा। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर हैं, उसको थोड़ा सा आप देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि what does the cardboard show. पहला क्वेश्चन कह रहा है कि कार्डबोर्ड क्या शो कराता है, डिनोट इन द पोएम। तो कार्डबोर्ड डिनोट करता है क्या, यानी कि द photograph को डिनोट करता है, उस प्लेस को डिनोट करता है where we can paste the photograph. और वाई, क्यों has the this word been used, इस वर्ड का यूज क्यों किया गया है as a symbol of the photograph, यानी कि photograph के लिए इस वर्ड को यूज किया गया है। दूसरा है कि what has the camera captured, camera ने क्या कैप्चर्ड किया। इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि who has taken the photograph, photograph को किसने लिखा एंड photograph में कौन-कौन से हैं। तो आप लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि कैमरा ने क्या कैप्चर्ड किया, तो कैप्चर्ड किया the photograph of the three girls, means कि पोएट का मदर एंड हर कजन्स का photograph ने कैच किया। फिर कह रहा है कि what has not change over the year, देखिए कौन सा चेंज नहीं होता है सालों साल। Does this suggested something to you, यानी इससे आप क्या सजेस्ट करते हो। तो कहता है क्या सी, सी के बारे में हम कह सकते हैं sea has not change over the year, reason of the not changing is the part of the nature and we know that Nature is the permanent things. Next है पोएट्स की mother laughed at snapshot. Poet की मदर जो लाफ करती है एट स्नैपशॉट पर, तो what it this laugh indicate? जैसा कि अभी हमने डिस्कस भी किया था आपको कि उसका लाफिंग इंडिकेट करता है रिमेम्बरेंस ऑफ द पास्ट को, यानी कि to see the photograph poet की मदर लाफ्ट करती है because she was remembering her past, अपने पास्ट को रिमेंबर कर रही थी। Next question, what is the meaning of the both wry with the laboured edge of loss, यानी कि for the mother and daughter दोनों के लिए यूज किया गया है कि the same photograph has been creation created has been created the source, एक सोर्स को क्रिएट करता है to remembrance for the past के लिए, यानी माँ के लिए द सेम photograph पास्ट को याद कराता है और बेटी यानी डॉटर को भी यानी पोएट को भी वही याद कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does this circumstances refers to, यानी कि ये सर्कमस्टांस क्या रेफर करता है। तो हम कह सकते हैं कि after the death of the mother circumstances कैसा था, तो बिल्कुल साइलेंट था, और इन दैट सिचुएशन पोएट जो है वो क्या कर रही थी, रिमेंबर कर रही थी टू हर मदर को। एंड लास्ट सेवन नंबर का क्वेश्चन देखेंगे, द थ्री स्टैंजा यानी तीन स्टैंजा इसमें बताए गए हैं, ये डिपिक्ट बताते हैं थ्री डिफरेंट फेजेज को, और व्हाट आर दे, ये कौन कौन से फेज हैं। तो first is the childhood, second is the middle age and third one is the death. ये थ्री स्टेजेस डिस्क्राइब किया गया है इन दिस पोएम में, और ये three stages the process of human life भी है, एक नेचुरल प्रोसेस है, यानी कि passing of the age is a natural process, उम्र का गुजरना एक नेचुरल प्रोसेस है जो इस पोएम में आपको डिस्क्राइब किया गया है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आंसर और इस पोएम को आपने डिटेल ज़रूर समझ गए होंगे। ये खूबसूरत सा पोएम जो कि हमें अपने पास्ट को याद दिलाता है, नाम है उसका photograph. Thank you.